तो Rahul Gandhi प्रधानमंत्री Narendra Modi को राजस्थान की एक चुनावी सभा में पनौती का तंज मारते हैं। जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, वर्ल्ड कप Cricket फाइनल में भारत हार गया, प्रधानमंत्री वहां मौजूद थे और उसके बाद से ही सोशल मीडिया में पनौती शब्द ट्रेंड हो रहा था। कल एक चुनावी सभा में Rahul Gandhi ने प्रधानमंत्री पर ताना मारा, पनौती शब्द का इस्तेमाल किया। अजीबोगरीब इत्तेफाक देखिए दोस्तों, उसके ठीक बाद Rahul Gandhi और Sonia Gandhi को जांच एजेंसी ED से करारा झटका मिलता है। खबर आपकी स्क्रीन पर, Sonia Gandhi राहुल को ED से बड़ा झटका, यंग इंडिया की सात सौ इक्यावन करोड़ की संपत्ति जब्त।
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आजाद हैं तेरे।
मैं आज एक और चीज आपके सामने रखना चाहता हूं। मीडिया पूरी तरह से बौखला गया, Rahul Gandhi पर करारा हमला बोलना शुरू कर दिया क्योंकि Rahul Gandhi ने पनौती शब्द का इस्तेमाल किया। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, जब प्रधानमंत्री ने यह कहा था कि कांग्रेस को फांसी चढ़ा दो, या जब प्रधानमंत्री ने Rahul Gandhi के लिए मूर्खों का सरदार शब्द का इस्तेमाल किया था, या फिर Rahul Gandhi के बारे में आलू और सोना वाले बयान को लेकर झूठी जानकारी दी थी, तब क्या मीडिया ने प्रधानमंत्री से सवाल किया था? भाषाई मर्यादा का जब जब उल्लंघन होगा तो चाहे वो प्रधानमंत्री हो चाहे Rahul Gandhi, उन सबकी आलोचना होनी चाहिए जैसे मैं करता हूं, क्योंकि मैंने बाकायदा कल शाम अपने मंच पर एक कार्यक्रम किया था जिसमें मैंने Rahul Gandhi द्वारा भाषाई मर्यादा के उल्लंघन की आलोचना की थी। मैंने क्या कहा था कुछ देर बाद। मगर सबसे पहले दोस्तों, ED ने किस तरह से त्वरित कार्रवाई की है Rahul Gandhi के पनौती वाले बयान के बाद, आपकी स्क्रीन पर सोनिया राहुल को ED से बड़ा झटका, यंग इंडिया की सात सौ इक्यावन करोड़ की संपत्ति जब्त। प्रवर्तन निदेशालय यानी ED ने एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड ए जे एल की करोड़ों की संपत्ति को अस्थायी तौर पर कुर्क करने का आदेश दिया है। यह एक्शन मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ED द्वारा किया गया है, जिसके तहत सात सौ इक्यावन करोड़ की संपत्ति को कुर्क कर लिया गया। बता दें कि एजेंसी इस मामले में पहले भी सोनिया और Rahul Gandhi से पूछताछ कर चुकी है। केंद्रीय जांच एजेंसी ने कहा है कि जब्त की गई संपत्ति में ए जे एल की दिल्ली, मुंबई और लखनऊ सहित कई जगहों की प्रॉपर्टी है। इसकी कुल कीमत छह सौ इकसठ करोड़ उनहत्तर लाख रुपए है। ED ने बताया कि यंग इंडिया की प्रॉपर्टी की कीमत नब्बे करोड़ इक्कीस लाख रुपए है। यह महज इत्तेफाक है दोस्तों कि Rahul Gandhi एक तरफ पनौती वाला बयान देते हैं और फिर शाम को यह खबर आ जाती है। Rahul Gandhi का क्या बयान था दोस्तों, मैं चाहूंगा आप सुने।
आपके ध्यान को इधर उधर करने का है और अदानी का काम आपकी जेब काटने का है। दोनों आते हैं, एक टीवी पे आता है, आपसे कहेगा हिंदू मुस्लिम, कभी Cricket मैच में चला जाएगा, वो अलग बात है कि हरवा दिया। पनौती, पीएम मतलब पनौती मोदी।
तो Rahul Gandhi जैसे ही बयान देते हैं, सत्ता का चाटुकार ये पत्रकार, रिपब्लिक का ये संपादक जो है वो Rahul Gandhi पर ताबड़तोड़ हमले शुरू कर देता है। और यही नहीं, कई अन्य न्यूज चैनल्स भी ऐसा करते हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं दोस्तों, क्या भाषाई मर्यादा का उल्लंघन होना चाहिए? क्या इस तरह से हमारे राजनेताओं को राजनीतिक शुचिता को छोड़कर इस तरह की बयानबाजी करना चाहिए? याद कीजिए, कल ही शाम को मैंने अपने मंच पर Rahul Gandhi के पनौती वाले बयान पर किस तरह से उनकी आलोचना की थी, सुनते हैं। मुझे लगता है दोस्तों, ऐसा राहुल को करने की कतई जरूरत नहीं थी। यह सही मायनों में भाषाई मर्यादाओं का उल्लंघन है और मैं आपको बताता हूं क्यों। क्योंकि Rahul Gandhi ने अपने भाषण में बहुत बखूबी मुद्दे उठाए थे, बहुत ही सलीके से प्रधानमंत्री की कमजोर नब्ज पर वार किया था। अब उन्हें पनौती शब्द का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं थी। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड में हमारे मजदूर फंसे हुए हैं और मजाल है कि प्रधानमंत्री इस पर एक भी बयान दें। उनका दिमाग और वो पूरी तरह से Cricket में है। देखिए Rahul Gandhi ने उस पर क्या कहा था, सुनते हैं।
उधर मजदूर फंसे हुए हैं उत्तराखंड में, मजदूर फंसे हुए हैं उत्तराखंड में, जमीन के नीचे धसे हुए हैं। चौबीस घंटा मीडिया Cricket की बात कर रही है, अच्छी बात है, दो मिनट उनको भी दे दो, दो मिनट हमें हमारे मजदूरों को भी दे दो। तो मेरा कहना है, मीडिया में Narendra Modi का चौबीस घंटे चेहरा आता है, क्यों आता है? टी आर पी बढ़ती है, क्यों बढ़ती है? क्योंकि Narendra Modi जी इनका काम करते हैं, अदानी अदानी का काम करते हैं। अदानी अंबानी और Narendra Modi जी बहुत अच्छा सौदा है। Narendra Modi ji जी एस टी का पैसा उधर भेजते हैं और वो Narendra Modi का चेहरा इधर दिखाते हैं।
अब आप मुझे बताइए, यहां पर राहुल ने कहीं पर भी पनौती शब्द का इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने अपनी बात कह दी। क्या ऐसे में पनौती शब्द का इस्तेमाल करने की जरूरत थी जब आप अपनी भाषा के जरिए अपनी बात कह सकते हैं? तो देखा आपने Rahul Gandhi के बयान पर मैंने क्या कहा था, मगर क्या इन्होंने प्रधानमंत्री के उस बयान की आलोचना की जिसमें प्रधानमंत्री ने Rahul Gandhi को मूर्खों का सरदार बताया था, या यह भी कहा था कि आप कमल का बटन ऐसे दबाएं कि कांग्रेस को फांसी मिल जाए? चलिए मीडिया छोड़ दीजिए, सबसे शॉकिंग बात दोस्तों, चुनाव आयोग ने इस पर कोई कार्रवाई नहीं की, कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। हां, आम आदमी पार्टी को नोटिस जारी किया, Priyanka Gandhi Vadra को नोटिस जारी किया, और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि Rahul Gandhi ने जो पनौती वाला बयान दिया है उस पर भी नोटिस जारी किया जाएगा। मगर क्या प्रधानमंत्री इन तमाम चीजों से ऊपर है? याद कीजिए दोस्तों, जब चुनाव आयोग की नियुक्ति को लेकर सुप्रीम कोर्ट में बहस चल रही थी, तब सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने क्या कहा था? सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने साफ तौर पर कहा था कि हमें ऐसा चुनाव आयोग चाहिए जो प्रधानमंत्री से भी सवाल करने की हिम्मत रखे। टी एन सेशन जैसा चुनाव आयोग चाहिए या चुनाव आयोग का प्रमुख चाहिए। मगर आप जानते हैं, चुनाव आयोग का सिर्फ एक काम है, विपक्ष पर हमला साधो और प्रधानमंत्री Amit Shah चाहे जैसे मर्जी बयान दें, उन पर चुप्पी साधे रखो, जो अपने आप में बहुत ज्यादा शॉकिंग है। अब जाहिर सी बात है दोस्तों, चुनावी मौसम में ED की इस कार्रवाई पर कांग्रेस ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। आपकी स्क्रीन पर कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge, Mallikarjun Kharge का बयान आपके स्क्रीन पर, अंग्रेजी पर है बयान उनका, मैं हिंदी में अनुवाद करता चलूंगा। Mallikarjun Kharge कहते हैं ये जो तमाम रिपोर्ट्स आ रही हैं जिसमें ए जी एल की प्रॉपर्टीज को प्रवर्तन निदेशालय ने कुर्क कर दिया है, ये भारतीय जनता पार्टी की चुनावों में बौखलाहट दिखा रही है। वो आगे क्या कह रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी को छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना और मिजोरम में हार दिखाई दे रही है। यही वजह है कि वो अपने एजेंसीज का इस्तेमाल कर रही है। आगे Mallikarjun Kharge कहते हैं कि ये जो कोशिश है भाजपा की वो भी नाकाम होगी और वो लोग चुनाव में हार जाएंगे। Mallikarjun Kharge ये भी कहते हैं कि जिस तरह से भाजपा सरकार एजेंसीज का दुरुपयोग करती है वो कोई नई बात नहीं है, वो इससे पहले भी ऐसा करते रहे हैं, बार बार करते रहे हैं और लगातार करते रहे हैं। Mallikarjun Kharge यहां पर देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू की बात करते हैं। वो कहते हैं कि नेशनल हेरल्ड भारत के स्वाधीनता संग्राम की आवाज थी। कांग्रेस को नेशनल हेराल्ड के किरदार को लेकर, खासकर स्वतंत्रता संग्राम में जो उसका किरदार था, उसको लेकर पूरा गर्व है। यहां पर Mallikarjun Kharge पंडित नेहरू के उस बयान की याद दिलाते हैं जिसमें उन्होंने कहा था, freedom is in peril, defend it with all your might, जिसका हिंदी में अनुवाद है कि स्वतंत्रता खतरे में है, पुरजोर ताकत के साथ उसकी रक्षा करो। अंत में Mallikarjun Kharge कहते हैं कि हम लगातार अपने आदर्शों पर इस लड़ाई को जारी रखेंगे। देश की जनता देख रही है कि भाजपा सरकार क्या कर रही है। दोस्तों, आज के इस कार्यक्रम में दो मुद्दे मैं आपके सामने लेकर आया। एक तरफ गोदी मीडिया के दोहरे मापदंड, प्रधानमंत्री चाहे जितनी भी लक्ष्मण रेखाएं पार करते रहें, उन पर कोई बयान नहीं, उनकी बिल्कुल भी आलोचना नहीं। और दूसरी तरफ चुनावों के मौसम में किस तरह से जांच एजेंसीज जो हैं वो सक्रिय हो जाती हैं, जो अपने आप में निहायत ही शर्मनाक है। आप बताइए ना, ED कितनी बार सत्ता से जुड़े नेताओं पर कार्रवाई करती है? याद कीजिए, नरेंद्र तोमर का जो बेटा है देवेंद्र तोमर, वो कथित तौर पर एक स्टिंग ऑपरेशन में देखा गया था, जहां कथित तौर पर कई करोड़ की रिश्वत की बात की जा रही थी। और यह बातचीत इसमें सुनाई देता है नरेंद्र तोमर के घर का पता। क्या जांच एजेंसीज ने उनके घर में दस्तक दी? बिल्कुल नहीं दी। याद कीजिए कर्नाटक का चुनाव, भाजपा के नेता के बेटे के घर में करोड़ों रुपए मिलता है। क्या जांच एजेंसीज उनके घर में पहुंची? कतई नहीं दोस्तों। जांच एजेंसीज की विश्वसनीयता सबसे निचले स्तर पर चली गई है, क्योंकि जांच एजेंसीज का सिर्फ एक मकसद रह गया है कि विपक्ष पर निशाना साधो, बार बार साधो, लगातार साधो। आपके सामने कई मिसाल हैं। संजय सिंह जेल में है, ManishSisodiya जेल में है। ManishSisodiya के बारे में तो सुप्रीम कोर्ट ने यह तक कहा था कि जो आपका मामला है वो दो मिनट अदालत में नहीं टिकेगा, मगर फिर रहस्यमय तरीके से ManishSisodiya की बेल की एप्लीकेशन को सुप्रीम कोर्ट खारिज कर देता है। संजय सिंह की भी बेल की एप्लीकेशन लगातार आ रही है, मगर उस पर कुछ बात नहीं हो रही। सत्येंद्र जैन, आम आदमी पार्टी के एक और नेता, वो भी जेल में है। याद कीजिए किस तरह से एन सी पी के दो नेताओं अनिल देशमुख और नवाब मलिक, दोनों को जेल में रखा गया था। नवाब मलिक तो शायद अब भी जेल में है। इससे पता चलता है कि जांच एजेंसीज का सिर्फ एक काम है, विपक्ष पर निशाना साधो और चुनावों के दौरान सत्ता पक्ष भाजपा के एजेंडे को आगे बढ़ाओ।
और यह देश के लिए अच्छी बात नहीं है दोस्तों। यह बतलाता है कि जांच एजेंसीज सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता के तौर पर रह गई। जो काम होता है जांच एजेंसीज का, वो काम नहीं कर रहे हैं। विपक्ष पहुंचा था सुप्रीम कोर्ट के सामने यह कहते हुए कि जांच एजेंसी से हमारी रक्षा करो। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था नहीं, हम कुछ नहीं करेंगे, आप हमारे पास इंडिविजुअल केसेस लेकर आइए, यानी कि व्यक्तिगत मामले लेकर आइए, हम उस पर कार्रवाई करेंगे। मगर फिर सुप्रीम कोर्ट ने ManishSisodiya के मामले में क्या किया सब जानते हैं। तो ये तमाम मुद्दे हैं जिसे हम खारिज नहीं कर सकते, जिसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, और ये सवाल किए जाने बहुत जरूरी है। बोल के लब आजाद है तेरे में, बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।